किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी। जी हां, केंद्र और राज्य सरकारें समय समय पर देशवासियों के लिए कई तरह की योजनाएं चलाती हैं, जिनका मकसद उनके भविष्य अच्छा और उज्जवल बनाना होता है। इसी क्रम में राज्य सरकार की तरफ से किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए एक और कदम उठाया गया है। हरियाणा राज्य सरकार की तरफ से सात हजार रुपये की आर्थिक सहायता किसानों को दी जाएगी। योजना में केंद्र और राज्य सरकार दोनों की भागीदारी होगी। इस योजना का लाभ लेने के लिए किसानों के लिए कुछ शर्तें रखी गई हैं, जिसका पालन करना जरूरी है। और ये योजना मेरा पानी मेरी विरासत के तहत होगी। सरकार की इस योजना के तहत किसानों को मक्का, अरहर, उड़द, कपास, बाजरा, तिल और बेसन मूंग जैसी फसलों की खेती के लिए सात हजार रुपये प्रति एकड़ की आर्थिक सहायता दी जाएगी। साथ ही भूजल स्तर को बचाने के लिए सूक्ष्म सिंचाई पर अस्सी फीसद अनुदान भी मिलेगा। इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक किसान हरियाणा का स्थायी निवासी होना चाहिए। वहीं किसान के पास एक बचत बैंक खाता हो जो कि आधार कार्ड से लिंक होगा। किसानों को अपने पिछले साल के धान उत्पादन के पचास फीसदी हिस्से में विविधता लानी होगी। जो किसान पचास हॉर्स पावर के इलेक्ट्रिक मोटर का प्रयोग करते हैं उन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। आपको बता दें कि हरियाणा सरकार किसानों को खेती करने के लिए सात हजार रुपये की आर्थिक सहायता दे रही है और इस स्कीम के तहत किसानों को मक्का, अरहर, उड़द, कपास, बाजरा, तिल और बेसन मूंग जैसी फसलों की खेती के लिए सात हजार रुपये प्रति एकड़ की आर्थिक सहायता दी जाएगी। Bureau report, Market Times T V.